नमस्कार दोस्तों, मैं हेमेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल अल्टीमेट LAKSHYA पे। दोस्तों, ऐसा कि आप लोगों को पता है, मैं आप लोगों को हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं। आज ये मेरा जो Modern history का है ये ग्यारहवां नंबर पार्ट होगा। इसके पहले जो मैंने दस नंबर तक पार्ट तक ख़त्म किया है और जो मैं इस पार्ट में पढ़ाने जा रहा हूँ वह अभी स्वतंत्रता आंदोलन हमारा जो है वो अभी ख़त्म नहीं हुआ है, तो जो है स्वतंत्रता आंदोलन को ही अभी हम लोग उसको कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि यदि अभी आप लोग हमारे चैनल से फर्स्ट बार जुड़ रहे हैं या अभी तक हमारा चैनल यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये सब्सक्राइब बटन को दबा लें, उसका ये बेल आइकन को जरूर जरूर क्लिक कर लें। इससे क्या होगा, हम लोग कोई भी वीडियो यदि अपलोड करेंगे तो उसका अपडेट जो आपको तुरंत मिल जाएगा और वहाँ से आप जो है तुरंत ही वीडियो को जाके देख सकते हैं। इसके साथ साथ ही सारा वीडियो देखने के लिए जो है आप हमारा ये जो यहाँ पे आई आइकॉन है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, यहाँ पे सारा वीडियो दिया हुआ है तो आप लोग वहाँ से जाकर के डायरेक्ट ही सारा वीडियो पा सकते हैं, ठीक है। तो इससे पहले जो मैंने ख़त्म किया है तेरह पार्ट में एंशिएंट हिस्ट्री ख़त्म किया है, तो उसका वीडियो का जो लिंक है मैंने यहाँ पे नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पे डाल दिया है, वहाँ पे जा करके आप लोग सारा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग मॉडर्न मॉडर्न ये मिडिवल हिस्ट्री में। तो मिडिवल हिस्ट्री का जो है पंद्रह प्लस एक पार्ट जो रिवीजन था मैंने उसका भी जो है वीडियो का लिंक सारा का जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप लोग वहाँ से भी सारा वीडियो देख सकते हैं और आपका जो सारा डाउट है क्लियर हो जाएगा। उसके बाद मैंने जो Modern history पढ़ाना स्टार्ट किया है तो उसमें जो टेन पार्ट है और प्लस एक रिवीजन पार्ट है जो vaysaray का रिवीजन था उसका भी मैंने जो है लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाल दिया है, वहाँ से आप लोग सारा वीडियो देख सकते हैं। और हिस्ट्री के साथ साथ मैं आप लोगों को पता है कि static gk भी पढ़ा रहा हूँ, तो static gk का जो अभी तक मैंने तीन वीडियो बनाया है तो तीनों वीडियो का जो लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप लोग वहाँ से जाकर के सारा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस ग्यारहवें पार्ट में जो हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो भारतीय swatantrta sangram हुआ था उस आंदोलन का पार्ट थ्री पढ़ेंगे, ठीक है। जो हम लोग पार्ट वन पढ़े, पार्ट टू पढ़े, तो अब हम लोग पार्ट थ्री पढ़ेंगे, ठीक है। आज जो है हम लोग इसमें सारा क्लोज कर देंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक क्या हुआ था। इसके बाद हम लोग जो एक छोटा सा एक टॉपिक था कि वो जो भारतीय swatantrta sangram में जो नारे लगे थे, ठीक है, कि किसने कौन से नारे लगाए थे, तो मैंने उसको भी इसमें इंक्लूड किया है, तो वो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग उसको जरूर एक बार देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग जो है वीडियो को अंत तक जरूर देखें, उससे क्या होगा आप लोग का जितना भी डाउट्स है सारा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो पिछले पार्ट में हम लोगों ने देखा था कि उन्नीस सौ अड़तीस तक क्या क्या घटनाएं हुई थी। आज के पार्ट में हम लोग स्टार्ट करेंगे जो उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक क्या क्या घटनाएं हुई थी, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब शुरू करते हैं एक एक करके। तो पहला क्या घटना है कि उन्नीस सौ उनचालीस का घटना से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो इसमें क्या था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का त्रिपुरी सत्र, ठीक है, जो त्रिपुरी में इन लोग, इन लोगों का सत्र हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, ये कब हुआ था, उन्नीस सौ उनचालीस में। उसके बाद क्या हुआ था कि सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता से इस्तीफा दे दिया था। इन, उन्होंने ये सुभाष चंद्र बोस ने जो है उन्नीस सौ उनचालीस में ही कांग्रेस के जो अध्यक्ष पद था उनसे इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि वो जो उन्हें क्या लगा कि ये लोग जो है कि मतलब आज़ादी में जो है बहुत लेट करेंगे, मतलब इन लोग का जो मतलब आज़ादी पाने का तरीका है वो बहुत ही मतलब नॉर्मल तरीका है, तो इससे जल्दी आज़ादी नहीं मिलेगा। इस कारण से जो उन्होंने क्या किया, इसके अध्यक्षता से इस्तीफा दे दिया।
उसके बाद क्या हुआ कि द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो द्वितीय विश्व स्टार्ट हो गया, विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया कब, तो उन्नीस सौ उनचालीस से। vaysaray ने यह घोषणा कर दी कि भारत में भी जो है युद्ध में शामिल होगा, ठीक है। जो vaysaray जो था उस समय का, उसने क्या कर दिया, घोषणा कर दिया कि जो भारत भी जो है इस युद्ध में शामिल होगा, ठीक है। और उसमें जो भारत जो है इस युद्ध में किसके खिलाफ लड़ा था, तो वो जापान के खिलाफ लड़ा था, ठीक है। जापान और british में जो है, british की तरफ से ही भारत में लड़ा था, british सैनिकों की तरफ से। तो जो जापान है वो जापान के विरुद्ध में ही युद्ध हुआ था, जो विश्व युद्ध का भारत के खिलाफ जो हुआ था, भारत और british इंडिया मिल गए, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि british सरकार की युद्ध नीति के खिलाफ प्रांतों में कांग्रेस मंत्रियों ने इस्तीफा दे दिया। जो british सरकार की युद्ध नीति थी कि जो है ये युद्ध आपका है और आप जो है उसमें भारत के सैनिकों को क्यों शामिल कर रहे हैं, इस नीति के खिलाफ जो है इन्होंने क्या किया, कांग्रेस के बहुत सारे मंत्रियों ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, ठीक है। उसका लास्ट पॉइंट क्या है कि मुस्लिम लीग ने कांग्रेस मंत्रालय के त्यागपत्र के उपलक्ष्य में उद्धार दिवस मनाया गया, ठीक है। जो मुस्लिम लीग था जो कि किसने किया था ये, तो 1906 में किया था सलीमुल्ला खां और आगा खां ने, ठीक है। ये मैंने पिछले पार्ट में बताया भी था, सलीमुल्ला खां और आगा खां। तो इन्होंने जो है मुस्लिम लीग की स्थापना की थी, कहाँ की थी, तो ढाका में की थी, ठीक है, ढाका में की थी। तो ये जो है इसी में जो है इन्होंने क्या किया था, उद्धार दिवस मनाया था। कब, जब इन्होंने सारे कांग्रेस कांग्रेस मंत्रियों ने क्या किया था, तो जब इन्होंने इस्तीफा दिया था इस british सरकार के खिलाफ, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न में देखते हैं, नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट देखिए 1940 में क्या क्या घटनाएं हुई थी, तो मुस्लिम लीग का लाहौर सत्र पाकिस्तान के संकल्प को प्रस्तुत किया गया था, ठीक है। जो मुस्लिम लीग का जो लाहौर सत्र हुआ था, लाहौर अधिवेशन हुआ था, उसमें क्या हुआ था कि पाकिस्तान के संकल्प को प्रस्तुत किया गया कि मतलब हम लोग पाकिस्तान नामक एक जो देश है उसको बनाएंगे, मतलब भारत से जो है पाकिस्तान को अलग कर देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है कि vaysaray लिन लिथिंगो, जो उसमें थे vaysaray कौन थे, लिन लिथिंगो ने अगस्त में जो ऑफर की घोषणा कर दी। उसने उन्होंने क्या किया, अगस्त में ऑफर की घोषणा कर दी कि ठीक है हम लोग जो है इसको हम लोग अलग कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि कांग्रेस ने व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रह आंदोलन स्टार्ट की, की स्टार्ट कर दी। जो कांग्रेस ने थे उन्होंने क्या किया, जो इंडिविजुअल सत्याग्रह होता है, मतलब कि सब व्यक्ति जो है अपने अपने तरफ से जो है पूरा सत्याग्रह का स्टार्ट करेंगे और क्या करेंगे, उसमें अंग्रेजों के खिलाफ जो है आंदोलन करेंगे, ठीक है। ये तो हुआ 1940 का घटना। अब आते हैं हम लोग 1941 में। 1941 में दो घटनाएं महत्वपूर्ण थी। पहला कौन सा, तो रविन्द्रनाथ टैगोर की मृत्यु, और दूसरा सुभाष चंद्र बोस ने भारत से जन्म जर्मनी निकल गए थे, ठीक है। जो सुभाष चंद्र बोस थे ये क्या थे, थोड़ा उग्र नेता थे, ठीक है, उग्र नेता थे। इसी कारण से जो है ये क्या कि अंग्रेजों के खिलाफ जो है युद्ध लड़ने के लिए उन्होंने पता ही है कि सबको कि आज़ाद हिंद हिंद फौज की जो है उसमें स्थापना की थी। तो ये जो है उसी में क्या किए, उसके कारण से जो है अंग्रेजों से बचने के लिए क्या है जर्मनी भाग गए और वहाँ से जो है अपने आंदोलन को करने लगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब चलिए हम लोग आगे नेक्स्ट पॉइंट में देखते हैं क्या है। नेक्स्ट आते हैं 1942, 1942 में। इसमें जो है बहुत सारी घटनाएं हुई थी।
तो हम लोग चलिए उसको एक एक करके देखते हैं। पहला क्या है कि चर्चिल ने जो है, जो उसमें ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे चर्चिल, उन्होंने किस क्रिप्स मिशन की घोषणा की थी। क्रिप्स मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, question भी आता है कि जो क्रिप्स मिशन की घोषणा कब हुई थी, तो 1942 में हुई थी। किसने की थी? तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो है चर्चिल ने की थी, ठीक है। और ये आप लोग को जो ऑप्शन में दे दिया जाएगा उसमें जो है दो तीन vaysaray का नाम दिया जाएगा और चर्चिल का नाम दे दिया जाएगा, तो आप लोग जो है चर्चिल का नाम को क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है कि क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों को कांग्रेसों ने खारिज कर दिया था। जो क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव जो ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो चर्चिल हैं इन्होंने दिया था, उसको कांग्रेस, जो कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी मैंने बताया भी था, तो 1885 में हुआ था। किसने किया था? तो ए ओ ह्यूम ने किया था, ठीक है, ये आप लोग याद रखेंगे। और अध्यक्षता किसकी थी? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। ये सब इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसको बार बार रिपीट करता हूँ। तो कांग्रेसियों ने क्या किया था कि जो इसको खारिज कर दिया था, जो क्रिप्स मिशन था उसको कांग्रेस ने खारिज कर दिया था उसका प्रस्ताव को। उसके बाद क्या हुआ, 8 अगस्त 1942 को गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट किया। भारत छोड़ो आंदोलन का संकल्प आई ए ए आई सी सी के बॉम्बे सत्र द्वारा पारित किया गया, ठीक है। तो ये जो था ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि जो 8 अगस्त 1942 को गांधी जी ने क्या किया, भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट कर दिया और भारत छोड़ो का जो संकल्प था वो ए आई सी सी के बॉम्बे सत्र द्वारा पारित किया गया, जिसने पूरे भारत में एक ऐतिहासिक सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। मतलब जो है गांधी जी ने जो है ये जो भारत छोड़ो आंदोलन था इसी में क्या किया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है तो वो मैं बता रहा हूँ आपको कि मतलब जो हम लोग सविनय अवज्ञा करेंगे, मतलब जो angrej का जो कोई बात है हम लोग या कुछ भी है तो वो हम लोग सविनय नहीं मानेंगे। तो यही था सविनय अवज्ञा आंदोलन जो कि महात्मा गांधी द्वारा 1942 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है कि जवाहरलाल नेहरू की बेटी इंदिरा गांधी एक पारसी वकील और विद्रोही फिरोज गांधी से उनके पिता की इच्छाओं के विरुद्ध विवाह कर लिया था, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हम लोग को सबको पता है कि जो इंदिरा गांधी के हस्बैंड का नाम था फिरोज गांधी, इन्होंने जवाहरलाल नेहरू की के मतलब विरोध में, मतलब उन्होंने क्या किया, विद्रोह किया और पारसी विद्रोही था और क्या किया, उसके पिता की इच्छा के विरुद्ध जो है विवाह कर लिया इंदिरा गांधी ने, ठीक है। ये सारा पॉइंट था। अभी और कुछ पॉइंट है वो भी हम लोग देख लेते हैं। अगला पॉइंट क्या है कि भारतीय नेता मोहनदास गांधी को british सेना द्वारा मुंबई में गिरफ्तार कर लिया गया। जो मोहनदास करमचंद गांधी, जो बापू हमारे यहाँ गांधी जी हैं, उन्होंने उनको क्या किया गया, british सर, british सरकार ने मुंबई में गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि नवविवाहित जोड़े इंदिरा गांधी और फिरोज गांधी को भारत छोड़ो आंदोलन में अपनी भागीदारी के लिए भी गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है। तो क्या है जो नवविवाहित जोड़े थे उसमें इंदिरा गांधी जो कि हमारे भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री भी थी, इनको और इनके हस्बैंड जो थे फिरोज गांधी, उनको भारत छोड़ो आंदोलन के कारण जो है गिरफ्तार कर लिया गया। किसके द्वारा? british द्वारा। फिर क्या हुआ कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान 1942 में भारत को अंग्रेजों के कब्जे से स्वतंत्र कराने के लिए आज़ाद हिंद फौज या इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए नामक सत्र का जो सेना का संगठन किया गया था, ठीक है। तो ये आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कब हुई थी या आई आई एन ए जो बोलते हैं इंडियन नेशनल आर्मी, कब हुआ था? तो 1942 में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। और ये कब हुआ था? द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुआ था। कब? कि वो भारत को अंग्रेजों के कब्जे से स्वतंत्र करने के लिए, ठीक है, जो भारत को अंग्रेजों से जो के कब्जे में है तो उसको स्वतंत्र करने के लिए था। और इसमें जो था एक चीज़ ये दिखा गया था कि जो 1942 में जो जापान से जब british की युद्ध हो रही थी तो जापानीज लोग जो है भारतीय सैनिकों को कुछ नहीं कर रहे थे, वो उनसे पूछ रहे थे कि वो इंडियन है तो उनको छोड़ दिया जा रहा था। तो इस तरह से जो है मतलब इनको थोड़ा सपोर्ट भी मिल गया था जापान की तरफ से, तो इस कारण से जो ये थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था ये पॉइंट, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं 1943 में। तो 1943 की घटना जो महत्वपूर्ण थी उसमें से कौन कौन सी थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व पर कहा था कि सिंगापुर में निःशुल्क भारत की अस्थायी सरकार के गठन की घोषणा की। तो इन्होंने क्या किया कि निःशुल्क भारत की अस्थायी सरकार की जो है गठन की घोषणा की कहाँ? तो सिंगापुर में। ये जो है मतलब जो आज़ाद हिंद फौज की जो स्थापना हुई थी वो सिंगापुर में ही हुई थी, ठीक है। उसके बाद क्या है, मुस्लिम लीग के कराची सत्र विभाजन और भारत और छोड़ो जो है भारत छोड़ो के नारे को ग्रहण किया। क्या किया? जो मुस्लिम लीग ने जो कराची सत्र में क्या किया, जो कराची अभी पाकिस्तान में है जानते हैं हम लोग सब, तो उसमें क्या किया, विभाजन और छोड़ो के नारे को ग्रहण किया। मतलब क्या किया कि पाकि मतलब विभाजन कीजिए और जो है उसको छोड़िए, देश को छोड़िए, और इस इस नारे को ग्रहण किया किसने, मुस्लिम लीग ने। उसके बाद क्या हुआ कि कोलकाता के बंदरगाह पर जा, जापानी हमले हुए। जो कोलकाता का बंदरगाह था वहाँ पे क्या किया, जापानियों ने हमला कर दिया, यही द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। उसके बाद क्या हुआ कि कुणाल कोनवार जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस गोला गोल घाट के अध्यक्ष बने और भारत छोड़ो आंदोलन के पहले शहीद हुए। ये इंपॉर्टेंट question है कि जो भारत छोड़ो आंदोलन में जो पहले शहीद कौन हुए थे, तो कुणाल कोनवार, ठीक है। और ये क्या थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गोल घाट के जो है अध्यक्ष थे, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो 1943 के बाद 1944 की घटना पर ध्यान देते हैं। तो बेविल जो थे उन्होंने क्या किया, भारतीय राजनीतिक नेताओं की कार्यकारी परिषद बनाने के लिए शिमला सम्मेलन का आह्वान किया। जो शिमला सम्मेलन बोल सकते हैं या शिमला शिमला समझौता बोल सकते हैं, वो कब हुआ था, 1944 में, ठीक है। किसी अध्यक्षता में, तो बेवेल की अध्यक्षता में हुई थी, ठीक है। तो 1944 की जो है यही एक मात्र जो है घटना थी इंपॉर्टेंट कि बेवेल ने भारतीय राज, राज, राजनीतिक नेताओं की कार्यकारी परिषद बनाने के लिए शिमला सम्मेलन या शिमला समझौता की क्या की थी, आह्वान किया था, मतलब उसकी घोषणा की थी। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अब हम लोग आते हैं 1946 में। इसमें क्या क्या हुआ था कि british और भारतीय वायुसेना इकाइयों की रॉयल एयर फोर्स ने british शासन के खिलाफ विद्रोह किया था, ठीक है। जो british और भारतीय सेना की जो इकाइयों की एक जो रॉयल एयरफोर्स था, इसने क्या किया, british शासन के खिलाफ जो है विद्रोह कर दिया। कब, 1946 में। उसके बाद क्या हो गया, ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री अटली थे या एटली भी बोलते हैं, ने कैबिनेट मिशन की स्थापना कर दी, ठीक है। कैबिनेट मिशन की घोषणा कब हुई, तो 1946 में। किसने की थी, तो एटली ने की थी, ठीक है।
उसके बाद बवेल ने जो है अंतरिम सरकार बनाने के लिए नेहरू को आमंत्रित किया। जो उसमें लॉर्ड बेवेल थे, उन्होंने क्या किया, जो नेहरू को जो है बुलाया गया, जवाहरलाल नेहरू को, कि जो आप आइए और अंतरिम सरकार बनाइए, ठीक है, मतलब अपने भारत और british को मिला करके सरकार बनाइए। उसके बाद क्या हुआ, संविधान का पहला सत्र भी जो है इसी वर्ष स्टार्ट हुआ। जो संविधान का पहला सत्र, ये question आता है कब स्टार्ट हुआ था, तो 1946 में हुआ था, ठीक है। उसके बाद क्या है, नेहरू जो है कांग्रेस पार्टी के नेता चुने गए और जो जवाहरलाल नेहरू है वो कांग्रेस पार्टी के क्या हुए, नेता चुने गए, ठीक है। फिर भारत के संविधान के लिए जो है पहली बार यहाँ पे ये मिली, ठीक है। तो भारत के लिए संविधान सभा जो है पहली बार मिली थी यहाँ पे। तो संविधान सभा जो है फर्स्ट टाइम कब हुआ था, तो 1946 में है। ये सही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग इसको नोट कर लेंगे, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं, क्या है वो हम भी देख लेते हैं अभी। नेक्स्ट है 1947। तो उसमें क्या होगा, जो british के प्रधानमंत्री थे, ब्रिटेन प्रधानमंत्री एटली ने घोषणा की कि british सरकार जून 1948 तक भारत छोड़ देगी, ठीक है। जो एटली थे, जो ब्रिटेन के उसमें प्रधानमंत्री थे, इन्होंने क्या किया, 1948 तक भारत को छोड़ने की घोषणा कर दी कि जो भारत जो है 97 में घोषणा किया कि 1948 के जून तक जो है भारत को जो है british सरकार छोड़ देगी। फिर क्या हुआ कि लॉर्ड माउंटबेटन ने, जो उसमें के vaysaray थे, ठीक है, और इनको जो है भारत का अंतिम vaysaray भी कहा जाता है और स्वतंत्र भारत का प्रथम governor general भी माउंटबेटन को ही कहा जाता है, ठीक है। तो इसने क्या किया था कि पिछले british जो vaysaray और भारत गवर्नर के जनरल की शपथ ली। इन्होंने क्या किया, जो british के जो लास्ट vaysaray और भारत के governor general की शपथ ली, ठीक है। तो मैंने अभी जस्ट बताया कि लॉर्ड माउंटबेटन जो है ये क्या थे, जो भारत के पहले वाइस, ये सॉरी लास्ट vaysaray थे और पहले स्वतंत्र भारत के पहले governor general थे, ठीक है। फिर भारत के विभाजन के लिए जो है माउंटबेटन योजना बनाएगी, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो माउंटबेटन योजना किस लिए ये थी, तो भारत के विभाजन के लिए, ठीक है। जो भारत का विभाजन है उसने वो किसने कराया था, तो माउंटबेटन ने कराया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरूर नोट करेंगे। और जो भारत का विभाजन किसने किया था, तो वो किया था रेड क्लिफ ने, ठीक है। जो माउंट विभाजन ने इसने माउंटबेटन ने घोषणा की थी और किया था किसने, रेड क्लिफ ने। उसी कारण से जो है रेड क्लिफ लाइन का वो किया गया था, बनाया गया था, ठीक है। अब हम लोग आगे आते हैं नेक्स्ट पॉइंट में कि भारतीय स्वतंत्रता विधेयक को हाउस ऑफ कॉमन्स में प्रेस पेश किया गया और 18 जुलाई उन्नीस को british संसद ने पारित किया, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भारतीय स्वतंत्रता विधेयक जो है हाउस, हाउस पारित किया, मतलब स्वतंत्रता विधेयक जो है हाउस ऑफ कॉमन्स में पारित किया गया और 18 जुलाई उन्नीस को british संसद ने पारित कर दिया। मतलब 18 जुलाई उन्नीस को क्या किया, british संसद ने स्वतंत्रता विधेयक को पारित कर दिया कि अब जो है जल्दी ही स्वतंत्रता मिल जाएगी, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या हुआ कि कश्मीर में भारत और पाकिस्तान के पाकिस्तान प्रशासनिक कश्मीर बलों के बीच युद्ध हो गया, ठीक है। जो भारत में जो कुछ कश्मीर आया और पाकिस्तान में कुछ कश्मीर आया, उस दोनों में क्या हुआ, बलों, इस दोनों के कश्मीर बलों के बीच में क्या हुआ, बीच में युद्ध हो गया भारत और पाकिस्तान के, ठीक है। कब, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में। फिर जूनागढ़ भारत के डोमिनियन में शामिल हो गया। जो जूनागढ़ था, वो जूनागढ़ एक जगह जो था वो क्या किया, भारत के डोमिनियन में, मतलब भारत के हिस्से में शामिल हो गया, ठीक है। फिर एयर इंडिया ने पहली बार अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भरा। जो भारतीय अभी भी एयर इंडिया है, उसने पहली बार अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भरा, मतलब जो है एक देश से दूसरे देश के लिए उड़ान भरा पहली बार एयर इंडिया ने। नेक्स्ट है क्या, भारतीयों को आज़ादी मिली। हम लोग को पता ही है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या हुआ था, हमें आज़ादी मिली थी अंग्रेजों से, ठीक है। उसके बाद कि जवाहरलाल नेहरू जो है भारत के पहले प्रधानमंत्री बने और लाल किले पर भारतीय तिरंगा फहराया, ठीक है। तो यहीं से जो है ये जो स्वतंत्रता दिवस पर जो है लाल किले पर झंडा फहराने का ये जाता है, जो प्रतीकात्मक रूप से british औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत अंत को दर्शाते हैं। और यही जो है जो जब जवाहरलाल नेहरू ने जब तिरंगा लहरा झंडा लहरा दिया तो वही जो है प्रतीकात्मक रूप से क्या हुआ, ये दर्शा दिया कि जो है भारत आज़ाद हो गया है, ठीक है। और जो जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने थे तो प्रथम राष्ट्रपति कौन बने थे, तो राजेंद्र प्रसाद बने थे। ये मैंने पिछले पार्ट में भी डिस्कस, डिस्कस किया था, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको याद करेंगे। और उपराष्ट्रपति कौन बने थे, तो उपराष्ट्रपति बने थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ये भी मैंने पिछले पार्ट में बताया था, ठीक है। और उप प्रधानमंत्री कौन बने थे, तो लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। ये सब आप लोग याद रखेंगे। और इसके जो ये वो जो गृह मंत्री बने थे वो बने थे वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो ये सब आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। अब चलिए हम लोग जो नेक्स्ट पार्ट में जाएंगे वो क्या है कि जो भारतीय ने जो नारा लगाया था आंदोलन के समय में, हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख वचन और नारे, तो यहाँ पे देखिए पहला वचन और नारे है और यहाँ पे नाम है कि ये किसने लगाया था, ठीक है। तो चलिए इसको देखते हैं। पहला क्या है कि इनकलाब जिंदाबाद, जो इनकलाब जिंदाबाद का नारा वो किसने लगाया था, तो वो भगत सिंह ने लगाया था, ठीक है। दूसरा है चलो दिल्ली या दिल्ली चलो, इसका नारा किसने लगाया था, तो सुभाष चंद्र बोस ने लगाया था। किस दौरान लगाया था, जब 1942 में जब उसमें जो ये हुई थी आज़ाद हिंद फौज की जब स्थापना हुई थी, तो उस समय जो है सिंगापुर में ही इन्होंने ये नारा दिया था कि चलो दिल्ली और वहाँ जाकर के जो है अंग्रेजों से युद्ध करेंगे और भारत को स्वतंत्रता दिलाएंगे, ठीक है। उसके बाद आता है नारा करो या मरो। करो या मरो का जो नारा दिया था वो किसने दिया था, तो महात्मा गांधी जी ने दिया था, ठीक है। जय हिंद का नारा किसने दिया था, तो जय हिंद का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। नेक्स्ट है कि पूर्ण स्वराज की जो का जो नारा दिया था वो किसने दिया था, तो जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, ठीक है। पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू। फिर क्या है, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, इसका नारा किसने दिया था, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने दिया था, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट है, आप लोग मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, करो या मरो महात्मा गांधी, जय हिंद सुभाष चंद्र बोस, पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू, हिंदी हिंदुस्तान, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। और ये पूर्ण स्वराज का जो नारा ये इन्होंने कब दिया था, तो उन्नीस सौ उनतीस में दिया था, ठीक है। कब, जब रावी नदी के किनारे जो है लाहौर अधिवेशन चल रहा था, उसमें जो इन्होंने क्या किया था, पूर्ण स्वराज का नारा दिया था। और भारत ये संकल्प लिया था 26 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को कि जो भारत को अब पूर्ण, पूर्ण आज़ादी दिलाएंगे, पूर्ण स्वतंत्रता दिलाएंगे, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट नारे की तरफ।
तो नेक्स्ट नारा है कि वेदों की ओर लौटो। जो वेदों की ओर लौटो ये किनका नारा था? तो दयानंद सरस्वती जी का। फिर नेक्स्ट है कि आराम हराम है, ये किसका नारा था? तो जवाहरलाल नेहरू जी का। फिर हे राम, हे राम किसका नारा था? तो महात्मा गांधी का। फिर भारत छोड़ो किसका नारा था? तो ये भी जो है महात्मा गांधी जी का नारा था। फिर जय जवान जय किसान, ये किसका नारा था? तो ये थे लाल बहादुर शास्त्री जी, जिन्होंने 1965 में पाकिस्तान के, के युद्ध के समय में ये नारा दिया था। कौन सा? तो जय जवान जय किसान, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, लाल लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। नेक्स्ट है कि मारो फिरंगी को, ये किसका नारा, नारा था? तो मंगल पांडे का था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। मंगल, मंगल पांडे कौन थे? तो बैरकपुर छावनी में जो ये सोल्जर थे, मतलब इंडियन सिपाही थे, जिन्होंने की जो सबसे पहला विद्रोह किया था राइफल का, और उसके बाद जो है इनको पकड़ के आठ दिन के अंदर फांसी दे दी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है कि जय जगत, जय जगत जो नारा था वह था किसका? तो विनोबा भावे का, ठीक है। नेक्स्ट है कि कर मत दो, मतलब जो टैक्स है वो मत दो, ये किसका नारा था? तो ये था सरदार वल्लभ भाई पटेल का, ठीक है। ये सारा इंपॉर्टेंट नारा है, इसलिए मैं आप लोगों के लिए करवा दे रहा हूँ। आप लोग इसको एक एक करके नोट कर लेंगे, क्योंकि एग्जाम में एक दो question कभी-कभी आ जाता है कि ये नारा किसका था, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब नेक्स्ट नारे की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट नारा है कि संपूर्ण, संपूर्ण क्रांति जो है, इसका नारा किसने दिया था? तो जयप्रकाश नारायण जी ने दिया था, ठीक है। फिर विजय विश्व तिरंगा प्यारा, ये किसने दिया था? तो श्यामलाल गुप्ता पार्षद ने दिया था, ठीक है। ये गाना भी है विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, तो ये किसने दिया था? श्यामलाल गुप्ता पार्षद ने, ठीक है। वंदे मातरम नारा या वंदे मातरम वचन किसने दिया था? बंकिम चटर-, चंद्र चटर्जी, और ये जो है हम लोग जानते भी हैं, इन्होंने ही वंदे मातरम गीत लिखा था। फिर जनगण मन अधिनायक जो है ये किसने दिया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दिया था, ठीक है। और इन्होंने जो है ये, ये कब दिया था? तो 1911 में दिया था, ठीक है। 1911 में इन्होंने यह नारा दिया था, ठीक है। और इन्होंने ही जो है जनगण मन को लिखा भी है, जो हमारा भी राष्ट्रीय गान है। नेक्स्ट है कि साम्राज्यवाद का नाश हो, बहुत इंपॉर्टेंट ये नारा है, ये किसने दिया था? तो भगत सिंह ने दिया था, साम्राज्यवाद का नाश हो। नेक्स्ट है कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये था बाल गंगाधर तिलक जी का, ठीक है। जो लाल बाल पाल थे, जो तीन जो नरम दल के नेता थे, उसमें से ये बाल जो थे बाल गंगाधर तिलक थे, उन्होंने ही नारा दिया था क्या? स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मुझसे कोई नहीं छीन सकता, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है जो बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया था। अगला नारा क्या है कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, यह दिया था राम प्रसाद बिस्मिल जी ने, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, ये भी, ये भी question आया हुआ है, इसलिए आप लोग इसको जरूर याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, जो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये किसने दिया था? तो आलम्मा आलम जो अल्लामा इकबाल है या मोहम्मद इकबाल ही बोला जाता है इन्हें, तो इन्होंने ही दिया था क्या? तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, अल्लामा इकबाल, इन्होंने ही दिया था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ठीक है। अब हम लोग चलिए नेक्स्ट नारे की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट नारा है कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। यह जो नारा है यह दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। कब दिया था? तो 1942 में जब आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी तब बोला गया था इंडियन सोल्जरों को कि आप लोग मुझे खून दो, मैं आपको आज़ादी दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट है क्या, साइमन कमीशन वापस जाओ, ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको जरूर नोट करेंगे। जो साइमन कमीशन वापस जाओ ये नारा था किसका? तो लाला लाजपत राय का था। और इन्होंने जो इसी के दौरान जो है अंग्रेजों से लाठे, लाठियां खाई थी और उसके बाद जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। जब साइमन कमीशन वापस जाओ, साइमन कमीशन वापस जाओ का ये लोग ये लोग नारा लगा रहे थे और अंग्रेजों, अंग्रेजों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, तो अंग्रेजों ने क्या किया था, लाठी चार्ज कर दिया था और इस लाठी चार्ज में जो है लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। अगला है क्या कि who lives of India dies, ठीक है। जो who lives of India dies जो ये वचन था ये किनका था? तो ये था जवाहरलाल नेहरू जी का वचन था, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के ताबूत की, ताबूत के कील साबित होगा। ये किसने दिया था? तो ये लाला लाजपत राय ने दिया था। ये कब दिया था? जब ये मरने लगे थे, जब इनको जो है मतलब डंडे से घायल कर दिया गया था अंग्रेजों के डंडे से मार मार के, उसी समय मरते वक्त इन्होंने यह बात बोला था कि मेरे शरीर सिर पर जो एक एक लाठी का जो प्रहार है वो angrej के शासन के ताबूत की कील बनेगा, मतलब जो है ताबूत में जो कील बनेगा और उसको angrej शासन को बंद कर दिया जाएगा कील से ठोक के, ठीक है। अगला है और लास्ट नारा क्या है कि मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उसे ठुकरा दिया, ठीक है। ये किसका था? तो अबुल कलाम आज़ाद जी का था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको जरूर नोट करेंगे। अबुल कलाम आज़ाद जी थे जो थे ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट शख्सियत थे हमारे भारत के swatantrta sangram से रिलेटेड, ठीक है। तो ये था हमारा आज का नारा का, ठीक है। और जो आज का पार्ट था ये सारा आज का खत्म हो गया, जिसमें स्वतंत्रता आंदोलन हम लोग सब कंप्लीट कर दिए, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट जो लेके आऊँगा मैं इसका सारा का question आंसर लेके आऊँगा, ठीक है। तो मैं लगभग मैं आप लोग को जो है 200 के question के आसपास में करवाऊंगा नेक्स्ट पार्ट में। तो आप लोग जो है हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़े रहिए, क्योंकि ये जो नेक्स्ट पार्ट जो आने वाला है ये जो स्वतंत्रता आंदोलन के रिलेटेड है, सारा question आंसर उसमें रहेगा और सर आप सब जो है आपके एग्जाम से के लिए जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। तो question आंसर का के, के, के लिए हमारे चैनल के साथ ट्यून में रहिए और हम लोग जो है उसको जरूर लेकर के आएंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए और लाइक के बाद जो है जरूर सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए बोलिए अपने फ्रेंड्स को भी। और इससे क्या होगा कि जब भी हम लोग कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो वो उनको भी मिल जाएगा और उनके लिए जो है वो यह सहायता होगा, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जो टेलीग्राम भी जुड़िए हमसे pdf लेने के लिए, जो pdf है और जितना भी वीडियोज़ है सारा को जो है टेलीग्राम से जुड़िए और सारा वहाँ से डाउनलोड कीजिए। और सारा वीडियो का भी जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप लोग सारा वहाँ से वीडियो भी देख सकते हैं। तो तब तक के लिए आप लोग घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।